सेडवा उपकन मुख्याले पर स्टेट बैंक आफ इंडिया ब्रांच सेडवा को बाजार से बाहर सिफ्ट करने पर बाजार के व्यापारी गण और ग्रामीनों ने बुद्वार को बैंक के आगे धरना प्रदसन किया और बाजार से रेली निकाल कर उपकन अधिकारी को ग्यापन सोपा ग्यापन में बताया कि उपकन की सबसे बड़ी बैंक इस्टेट बैंक पहले से ही मुख्य बाजार में संचालित हो रही हैं जिसको लेकर अब बाजार से करीब डैड किलिमिटर दूर सिफ्ट किया जा रहा ह इस कारण महिलाओं वो वरत लोगों को आने जाने में परिशानियों का सामना करना पड़ेगा। ब्लॉक अद्यक्ष रहीम खान ने कहा कि बुजूर्ग वो महिलाएं पैंसन इसकीम सहीद अन्य कारियों के लिए बैंक में आते हैं। अगर बैंक बाजार से दूर शिफ्ट किया जाता है तो टैक्सी या अन्य सुविदा उपलब्ध नहीं होने की वज़े से आमजन को काफी परिशानी होगी। राजनितिक दबाव में बैंक को किसी एक के फायदे के लिए बाहर शिफ्ट किया जा रहा है जिसको लेकर विरोध प्रदेशन कर ग्या पन सौपा है। दना श्रीए कि बैंक कि यो इस्धिया बैंक की ये इस विरोध के शेंटर गाओं के बीच में बेची होगी। उस बैंक का आपने की लेड़ किलोमटर गांसर बाहर जाए। वहां न तो बैंक के शुक्षा के लिए वाहं न को बाहरी आबादिये। बाकि इस लेकर पे ती अभी बैंक की कोई शीकाष देन थी तान की करोने का अथमाम चल रहा था अब हमारे लोगों कर क्या है कि बाहर के जब लोग आती हैं यहां के बसों में उतरते हैं उसमें आंदे रहें लंग रहें बुगे आते हैं तो यहां बसों पे उतरने के बाद नेट किलो मिटर वहां बैंक में उनको जाना पड़ता तो यहां से बैंक नजदी की 500 मिटर मिटर के दायरे में थी तो वहां पर जाना बचा बैंक का भी निया में के 500 बरक फुट फुट में पर होना चाहिए बैंक होना चाहिए पाहर नहीं होना चाहिए उन लोगों के लि और वहां क्या है कि आते पे 5-0 पर पैंसर का आता है, 9-0 पर यह इंते देंगे पिर इसके घर में बच्टा क्या है। इसलिए हर लियाज से बैंक की चुविदा गाओं के अधर होने के हैं, लोगों की चुविदा यहां होने कहीं, वहां एक दर पैसा ले जाना करना जमा करना लोगों को रूट के लिए जाएगा। इस दोरान पूर्व राजय मंत्री गफूर एहमद, साता सरपंच तेजदान चारंड, लाल खान बलोच, सेड़वा प्रदान रमेश कुमार, सेड़वा सरपंच परतिनेदी हैदर अली, केके धारेजा, गुलाम अली, बील समाज अध्यक्स, गुनेशा राम, हमलू रामसाइद काई लोग मौजूद रहे।